नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको कोलेस्ट्रॉल को कम करने के कुछ घरेलू उपायों के बारे में बताने वाली हूँ। आपको यह बात जानना बहुत ही ज़रूरी है कि कोलेस्ट्रॉल हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन बीमारियाँ तब शुरू होती हैं दोस्तों जब यह ब्लड सेल्स में जमने लगता है। इस स्थिति में ब्लड सर्कुलेशन बाधित होने लगता है और शरीर में सभी भागों तक खून पहुँचाने के लिए दिल को पहले से ज़्यादा पंप करना पड़ता है। कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो दो तरह का होता है। एक तो होता है एक्लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन मतलब कि एलडीएल कोलेस्ट्रॉल, और दूसरा होता है हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन मतलब एचडीएल कोलेस्ट्रॉल। दोस्तों, इनमें से हमारी सेहत के लिए एलडीएल कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो बुरा होता है और एचडीएल कोलेस्ट्रॉल अच्छा होता है। मुख्यतः कोलेस्ट्रॉल हार्मोन को नियंत्रित करने में हेल्प करता है। रक्त के विषैले तत्वों को सोखकर शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करता है यह। मस्तिष्क के ठीक से काम करने के लिए कोलेस्ट्रॉल का नॉर्मल होना ज़रूरी होता है। वहीं दोस्तों, शरीर पर पड़ने वाली धूप से विटामिन बनाने के लिए कोलेस्ट्रॉल ज़रूरी होता है। ब्लड में कोलेस्ट्रॉल का स्तर 3.6 से 7.8 मिलीमोल्स प्रति लीटर की रेंज में होना चाहिए। जब यह लेवल 6 मिलीमोल्स प्रति लीटर हो जाता है तो यह हाई कोलेस्ट्रॉल कहलाता है। लेकिन दोस्तों 7.8 मिलीमोल्स लीटर के बाद हार्ट अटैक का रिस्क बढ़ जाता है। हाई कोलेस्ट्रॉल की कुछ खास वजह होती हैं, जैसे कि वज़न बढ़ना, शारीरिक मेहनत ना करना, खान पान में लापरवाही बरतना या फिर जेनेटिक। इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के कुछ सिम्टम्स भी होते हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर, बहुत जल्दी जल्दी थकान होना या फिर जल्दी हाँफना। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए कुछ प्राकृतिक चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की हमारी जानकारी। इसको जानने से पहले बस एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमारी आने वाली जानकारियों को देख सकें और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। इसके साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखेगा। दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए सबसे पहली चीज़ जो है वो है ओट्स। ओट्स आपके कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करता है दोस्तों। यह एक आसान और प्रभावी तरीका है। यह घुलनशील फाइबर से भरपूर होता है और कोलेस्ट्रॉल के अवशोषण को कम करने में मदद करता है। इसकी मदद से खराब कोलेस्ट्रॉल का स्तर भी कम रहता है दोस्तों।
दोस्तों, एक और एक आधा कप पका हुआ ओट्स या फिर एक कप ओट्स के चोकर में लगभग तीन ग्राम घुलनशील फाइबर बीटा ग्लूकोन होता है। आप अतिरिक्त स्वास्थ्य लाभों के लिए अपने ओट्स में फल और नट्स डाल सकते हैं, जैसे कि सेब, केला हो गया, अखरोट आदि। ओके फ्रेंड्स, दूसरी चीज़ है इसके लिए मछली का तेल। मछली का तेल या फिर फैटी मछली जैसे कि mackerel, tuna, trouts, herring, salmon, ये सब ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होती हैं। यह सभी ट्राइग्लिसराइड्स को कम करने और हृदय रोग को रोकने में मदद करते हैं दोस्तों। प्रतिदिन लगभग एक से चार ग्राम मछली के तेल का उपभोग कीजिए। अगर आप शाकाहारी शाकाहारी भी हैं तो आप इसमें फ्लेक्स सीड्स यानी कि अलसी के बीज का सेवन कीजिए। इसमें भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट चीज़ है ड्राई फ्रूट्स। इसमें बादाम हो गया, अखरोट, पिस्ते में पाए जाने वाला फाइबर, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और विटामिन्स बुरे कोलेस्ट्रॉल को घटाने और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में सहायक होते हैं। वहीं दोस्तों, इसमें मौजूद फाइबर जो होता है ना, वो देर तक पेट भरे होने का एहसास भी दिलाता है आपको और आप ओवर ईटिंग से भी बच जाते हैं ऐसे। ओके, इसके अलावा आप अगर ड्राई फ्रूट्स का सेवन कर रहे हैं तो घी में, तेल में भुने या फिर नमकीन मेवों का सेवन ना कीजिए, इससे हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है आपको। आप बादाम, अखरोट को पानी में भिगोकर और पिस्ते को वैसे ही छील कर खाइए, इससे ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे आपके लिए। ओके, पानी में भिगोने से बादाम, अखरोट में मौजूद फैट कम हो जाता है और इनमें विटामिन ई की मात्रा बढ़ जाती है। ओके फ्रेंड्स, इसके अलावा आप लहसुन का सेवन भी कर सकते हैं। लहसुन में कई ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं जो कि एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार साबित हो सकते हैं दोस्तों। आप प्रतिदिन लहसुन की दो कलियां छील कर खाइए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा आप सोयाबीन और दालें जो होती हैं उनका सेवन भी कर सकते हैं। सोयाबीन, दालें, अंकुरित अनाज खून में मौजूद एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को बाहर निकालने में लीवर की मदद करते हैं दोस्तों। ये चीज़ें अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में भी सहायक होते हैं, तो आप इनका सेवन भी कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी। आपको यह अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमको, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।